Hello बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप बहुत बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और पढ़ाई में व्यस्त होंगे। सो हमने पहले याद करो, पहले टॉपिक पे, पहले lecture video of underwriting shares के बारे में बात की थी। underwriting एग्रीमेंट क्या है, अंडरराइटर कौन होते हैं, इश्यूअर कंपनी क्या है, marked application, unmarked application, sole underwriter, joint underwriter, इस सारी बातों पर बात की थी। और एंड में मैंने तुम्हें एक टेबल करवाया था। बेसिकली दो तरह के हमें क्वेश्चंस इस चैप्टर से पूछता है। एकदम छोटा सा प्यारा सा चैप्टर है। कुछ छोटे मोटे एमसीक्यू और छोटे जो क्वेश्चन पूछते हैं वो मैंने फर्स्ट पार्ट में जो कराया उसी से कवर होता है, जैसे कि कमीशन वगैरह कैलकुलेट करना। सेकेंड पार्ट में हम आज बात करने वाले हैं, वो हम न्यूमेरिकल करके देखने वाले हैं। So let's start and do some numericals. जैसे कि तुम्हें अपने स्क्रीन पे दिख रहा है, हमें एक क्वेश्चन दिया है, है ना। उस क्वेश्चन में तुम देखोगे कि हमें दिया है कि एनटी लिमिटेड एक पब्लिक इशू किया, कितने? 4,80,000 के इक्विटी शेयर्स के। ओके, यानी कि शेयर्स कितने का इशू किया? 4,80,000 का उसने शेयर्स इशू किया। कितने का? 10 वाला है। चार अंडरराइटर्स हैं A B C D, यानी कि ये ज्वाइंट अंडरराइटर का क्वेश्चन है। उनका रेशियो दिया है 2:1:1। Maximum rate of commission as per SEBI guideline से याद होगा, सेबी गाइडलाइन के हिसाब से maximum rate of commission on shares 5% या authorised by article which is lower. यहां सेबी गाइडलाइंस बोल रहा है मतलब 5% इनएक्टली बोल रहा है, ठीक है। फर्स्ट हमें टोटल शेयर्स कितने मिले? 4,20,000 का हमें शेयर्स का एप्लीकेशन सब्सक्रिप्शन मिला। ये 4,20,000 टोटल मिला। इसमें क्वेश्चन साइलेंट है कि मार्क कितना है, अनमार्क कितना है, वो पता हम लगाएंगे, बताऊंगा कैसे। फर्स्ट क्वेश्चन बोलता है कि कुछ भी नहीं बोला, अदर इंफॉर्मेशन नहीं दिया, तो क्या करेंगे? सॉल्व करते हैं। तो हम फर्स्ट बात करते हैं, if no other information is given, तो हमारा काम क्या है, हमें निकालना है। देखो, prepare statement showing liabilities of underwriter, तो statement showing liabilities of underwriters।
चार अंडरराइटर्स थे, ए, बी, सी, डी, और एक हमें और कॉलम बनाना है, याद करो किसका, टोटल का। सही पकड़े हैं आप, ओके। और फर्स्ट कॉलम का नाम क्या रखेंगे, तो फर्स्ट कॉलम का हम नाम रखने वाले हैं पार्टिकुलर्स। ओके, उम्मीद है क्वेश्चन तो आपने देख लिया। सबसे पहला काम क्या है कि हम ग्रॉस लायबिलिटीज लिख देते हैं। अब देखो टोटल 4,80,000, अगर तुम्हें याद है तो ये देखो क्वेश्चन, 4,80,000 हमने शेयर्स इशू किया और उसको हमने अंडररिटन किया है 2:1:1 में। तो इस 4,80,000 को अगर हम ए का निकालें तो इंटू 2/6 करना होगा and that's come to 1,60,000। तो ए का आया 1,60,000, बी का भी सेम आएगा because same ratio है, इसका 80,000 एंड 80,000, टोटल होना चाहिए 4,80,000। उम्मीद है यहां तक कोई डाउट नहीं है। अब देखो हमने नो डाउट इश्यू किया था, डिस्कस किया था मार्क अनमार्क का, लेकिन अगर कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, ठीक है, तो जो हमें एप्लीकेशन मिला उसको डिस्ट्रीब्यूट कर दो इन 2:1:1। ये क्या था, ग्रॉस लायबिलिटीज का रेशियो, उसी में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। लेकिन कितना एप्लीकेशन हमें मिला है 4 lakhs, तो 4 lakhs का 2/6 यानी कि it comes to, sorry 4 lakhs नहीं, it's 4,20,000, वरना इतना नहीं आएगा। ओके 140, तो ये भी 140 होगा, ये कितना 70 और ये हो जाएगा 70, टोटल is 4,20,000।
तो निकल जाएगा नेट लायबिलिटीज 20,000, 20,000, 10,000, 10,000, total 60,000। और उतना ही शॉर्टेज भी था। तो this is the first type of questions. उम्मीद है समझ में आया। Yes sir. Second part आते हैं। उम्मीद है आपने क्वेश्चन रिकॉर्ड लिख लिया है। सेकेंड पार्ट क्या था? When marked application is given. Same statement showing net liabilities बना लेते हैं। मैं हेडिंग देना भूल गया, तुम लोग दे लेना। A B C, अरे यार छोटा हो गया ये, हाँ ठीक चलेगा। यहाँ ए को बना लेते हैं, A B C D and total. ये है पार्टिकुलर्स। तो सबसे पहला ग्रॉस लायबिलिटीज, जैसा हमने पहले क्वेश्चन बांटा, ग्रॉस लायबिलिटी कैसे निकालेंगे? ए का टोटल 480 शेयर्स हमने ऑफर किया, रेशियो है 2:6, यानी कि निकलेगा 1,60,000 एंड सो ऑन। तो ए का 160, बी का 160, 80 80, टोटल 480। सबसे पहले लेस कर देंगे marked application. अगर क्वेश्चन देखोगे तो हमें marked application ऑलरेडी क्वेश्चन में देखो गिवन है। ए का 60,000, बी का 68, सी का 1,12,000 और इसका 1,20,000। डन।
ओके ओके, एक गड़बड़ है, ये ए का एक्चुअली ये उल्टा है क्वेश्चन में, अदरवाइज डाउन हो जाएगा। ठीक है, ये ए का, बी का 1,12,000 और सी का 68। ओके ओके, तो marked application ए का कितना है 60,000, बी का है 1,12,000, सी का है 68,000 एंड डी का है 1,20,000। बैलेंस मान लेते हैं ये ए है बी है, तो ए माइनस बी कर दो, तो यहाँ आया 1,48,000 ना, 12,000 और यहाँ आ गया नेगेटिव 40,000। लेस कर देंगे unmarked application कैसे निकलेगा, क्योंकि यहाँ नहीं दिया, तो टोटल एप्लीकेशन माइनस मार्क कर दो। टोटल हमें मिला था 4,20,000 माइनस ए का 60,000, बी वाला 1,12,000, सी वाला 68 एंड डी वाला 1,20,000। तो बैलेंस कितना आएगा? बैलेंस हो गया 60,000। इसको हमें डिस्ट्रीब्यूट करना है इन ग्रॉस लायबिलिटीज रेशियो, जो कि 2:1:1 है। तो एक आएगा, इस 60,000 का जब हम बांटेंगे तो एक आएगा 20,000, बी का भी 20,000, सी का 10,000, इसका भी 10,000।
अब अगर हम बैलेंस निकालें तो इसका आ गया 80,000 पॉजिटिव, इसका 20,000 पॉजिटिव, इसका 2,000 एंड इसका 30,000, लेकिन सॉरी 50,000 लेकिन नेगेटिव, इसके बाद सरप्लस है, है ना। अब जो हमने डिस्कस किया था कि अगर किसी का सरप्लस आ गया तो उसको रिमेनिंग वाले आपस में बांट लेते हैं, ठीक है। तो less credit for D's surplus कितना बटेगा 2:2:1 में, ये 50 है, that is 20,000 20,000 10,000 और ये 50 प्लस हो गया तो इसका निकल गया नील, इसके सरप्लस को बेनिफिट मिल गया रिमेनिंग वालों को, बैलेंस बचा ए का 60, बी का 8, लेकिन यहां पर देखो सी का अगेन क्रेडिट आ गया, सरप्लस आ गया, तो लेस कर देंगे क्रेडिट ऑफ सी, ये बटेगा किसमें, A B in ratio of 2:2 यानी कि 1:1, तो इसको मिलेगा 4,000 4,000, ये प्लस 8,000 होगा, इसका तो नील पहले से चल रहा है, तो यहां निकल जाएगा नेट लायबिलिटीज 56,000 4,000 nil nil। उम्मीद है समझ में सबको आया, ठीक है, ओके। अब इसी में एक केस हम और ऐड कर लेते हैं। मान लेते हैं कि इसमें एक firm underwriting था, ठीक है, ए का 3600, बी का 2000, सी का 1200 एंड डी का 10,000। देखो firm underwriting का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है एक डेफिनाइट कमिटमेंट, मतलब इतना तो लेना ही लेना है इनको, ऐसा ये लोग श्योर करते हैं, ठीक है। ओके, या हम firm underwriting पे अलग से क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, that would be better. Okay.